पिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके साथ हूँ मैं रुबिका लियाकत मास्टर स्ट्रोक में आप सभी का स्वागत है आज मास्टर स्ट्रोक में खबरों की शुरुआत उस खबर से जिसके लिए हम आपको लगातार सतर्क करते रहे हैं Master Stroke में पिछले गुरुवार को याद कीजी, शुकुरुवार को भी याद कीजी हमने बताया था कि किस तरह पंजाब से दिल्ली तक आतंकी खत्रा मन रहा है रविवार को अमरत्सर में हमला अब दिल्ली में दो आतंकी के होने की खबर मिली है आज हम आपको अमरत्सर में आतंकी हमने वाली जगह पर भी ले चलेंगे और जानेंगे कि अलर्ड के बावजूद आतंकी अपने मनसूबों में कामियाब कैसे हो जाते हैं लेकिन सबसे पहले इस खबर की 5 हेडलाइन आपको जाननी चाहिए दिल्ली पुलिस ने दो आतंकीों की तस्वीर जारी की है दोनों के दिल्ली में ही होने की आशनका है दोनों आतंकी एक पोस्टर लेकर खड़े हुए है जिस पर लिखा है मेरे साथ चल भी रहा है दिल्ली 360 किलो मीटर और फिरोसफूर 9 किलो मीटर दूसरी ओर अमरित सर में निरंकारी डेरे पर हमला करने वालों का पता बताने पर 50 लाग रुपए इनाम का एलान कर दिया गया है चश्मदीदों के बयान के आदार पर आतंकियों के स्केच बनवा रही है पुलिस और अभी किसी का स्केच जारी नहीं हुआ है पुलिस आसपास के सभी CCTV कैमरास को खंगाल रही है जाज कर रही है लेकिन अभी तक हाथ में कोई भी सुराग नहीं आया है दो तस्वीर अब आपको दिखानी है पहली तो अमरित सर की तस्वीर और दूसरी दिल्ली में आतंकी अलर्ड की तस्वीर ABP News समधाता असीन बसी अमरित सर में उस जगह पहुँचे जहां ग्रेनेड से हमला हुआ था आप ग्रेनेड हमले के निशान इस वक्त देख सकते हैं टेलिविजन स्क्रीन पर सामान बिखरा पड़ा है जांच अभी चल रही है लेकिन जैसा मैं आपको बता रही हो अभी तक कोई बड़ा सुराग हाथ नहीं लगा है पुलिस के दूसरी तस्वीर अपसे कुछ देर पहले हमें मिली जिसे दिल्ली पुलिस ने जारी किया है आशंका ये है कि ये दोनों आतंकवादी दिल्ली में छिपे हैं दोनों आतंकवादी जो पोस्टर लिए हुए खड़े हैं उर्दू में उस पे लिखा क्या है दिल्ली 360 किलोमीटर और फिरोसपुर 9 किलोमीटर मास्टर स्टोक में ही हमने गुरुवार को आपको बताया था कि पंजाब में आतंकी हमले का बहुत बड़ा खत्रा है आतंकी जाकिर मुसा वहां अमरिटसर में देखा गया है वो वहां की चप्पे चप्पे से वाकिफ है उसके बाद अम्रित्सर में ग्रेनेड हमला हो गया अब दिल्ली को लेकर ये बड़ी खबर आ रही है कि हमला हो सकता है लेकिन हमारे सुरक्षा बल्ग सतर्क है और ऐसी किसी भी आतंग की वारदात को रोखने के लिए पूरी तरह सक्षम है हाला कि अम्रित्सर हमले के आरोपियों को लेकर कोई बड़ा सुराख अब तक पुलिस के हाथ नहीं लगा है पुलिस के अंदर आतकवादी हमला हो था लेकिन आप देख सकते हैं यही वो में गेट था जहां से एक शक्स पहले अंदर जा चुका था जिसके पास गृनेट था अब एक शक्स यहां से अंदर आया और दोस हिवादारों को इस जगा के सा अपास पिस्टल की नोख पर बंदक बना लिया ABP News टीम विशेश इजासत लेकर अमृत सर के राजा सांसी गाओं के उस सत्संग भवन के अंदर पहुँची जहां रविवार को दो आतंक्यों ने ग्रेनेट से हमला किया था सत्संग भवन आप देख सकते हैं वही सत्संग भवन है जिसमें रविवार को करेकरम चल रहा था और वो में गेट वो में गेट वहां से वो अंदर एंट्री करता है और आगे जाके ग्रेनेट लॉब कर देता है पुलिस और एनाईए की टीम ने घटना स्थल को अपनी निग्रानी में रखा है लगातार सबूत जुटाए जा रहे हैं सूत्रों की माने तो हमले में बेहद हाई इंटेंसिटी ग्रेनेड का इस्तिमाल किया गया था जो पाकिस्तानी सेना इस्तिमाल करती है जिस जगा पर ग्रेनेड गिरा वहां गहरा गड़ा हो गया बिखरी चीजे और जमीन पर खून के छीटे बता रहे हैं कि हमला कितना घातक था इसके पीछे पाकिस्तान का हाथ बताये जा रहा है पाकिस्तान में रहने वाला गोपाल सिंग चावला मास्टर माइंड बताये जा रहा है चावला आतंकी हाफिस सहीड का करीबी है और वो उसके इशारे पर ही काम करता है आतंकी संगठन कई दिनों से देश को दहलानी की साज़िश रच रहे है पंजाब के बाद अब उनके निशाने पर दिल्ली है तो पंजाब में खालस्तान के जरिये आग लगाने की साज़िश पाकिस्तान में हो रही है प्लान आईसाई बना रहा है आपके लिए कुछ जानना बेहत जरूरी है ऑपरेशन ब्लू स्टार याद कीजिए उसकी 36 वी बरसी पर रेफरेंडम 2020 लॉंच करने की तैयारी हो रही है खालस्तान की मांग के लिए सोशल मीडिया पर जन्मत संग्रह का प्रॉपगेंड़ा पहलाया जाएगा भारत का most wanted परमजीद सिंग पंपा इस साज़िश को अंजाम देने में लगा हुआ है यही है वो परमजीद सिंग पंपा की मदद पाकिस्तानी सेना का करनल है एक शाहिद मोहम्मद मलही उसे चौधरी साहब भी कहते हैं वो कर रहा है sources हमें यह बता रहे हैं कि ISI अमेरिका की sick for justice संस्था को भारत में माहौल बिगाड़ने के लिए fund दे रहा है Masterstroke के खबरों को आप बहतर तरीके से समझ सके इसके लिए हमने इसे दो हिस्सों में बाता है एक तो white और दूसरा black आपको यह बताया जाता है white वो खबरे हैं जो होती है और black जिसे आप से चिपाया जाता है या किसी कारणवश आप उसे जानने ही पाते अब वक्त है खालिस्तानी आतंकियों के खबर का black आप जाने है अचानक से इतनी जोर से हवाई जैसे शात्त गिर गई है मैंने बड़ी बिलाने की खुशित की वो नहीं बुला देखा तो हो गया ही नहीं था वो भी गत्ल हो गया समर्जीत में आखू के सामने बेटे संदीप को खो दिया कि कुछ नहीं कहके निगले अंदे शरने चलने यां दास वजे चलगे ना दोगे यह कुलदीप सिंग का परिबार है कुलदीप सत्संग में गय थे लौटे नहीं पिर कभी समकी आगे नहीं बेटा मैं बीच में बिठाती हूं कर मैंने बहुत कहा आगे मत जाओ आगे मत जाओ लेकिन जो हमारे बवन के मुकी है उनके साल चुड़कर बैड़ गया आरोब खालिस्तानी आतंक्यों पर है जो एक बार फिर जिन्दा हो रहे हैं 1978 से 1993 के बीच पंजाब में खालिस्तान के आतंक में 11,646 लोग मारे गए 1746 सुरक्षबल शहीद हुए खालिस्तान समर्थक और निरंकारियों के बीच गुरू के अस्तित्व को लेकर विवाद है और अब एक बार सूत्रों के मुताबिक जब खालिस्तान जिन्दा होने की कोशिश कर रहा है उसने निरंकारियों को निशाना बनाया है आपको पता है भार्टी सम्वधान के प्रियांबल में 1976 में एकता की साथ एक और शब्द जोड़ा गया था अखंड़ता और बरसों से इसी अखंड़ता को निशाना बनाने के फिराफ में है ये खालिस्तानी इनमे और कश्मीर के अलगावादियों में कोई खास अंतर नहीं है ये सब क्या करते हैं पंजाब से दूर दूसरे देश में बढ़िया जिंदगी बसर करते हैं और पंजाब के युवाओं को बरगलाते हैं भारत को एक सुर्मेन आतंकियों को कहना चे और इंपक्त कहते है कि खालस्तान का हिंदुस्तान में कोई स्थान नहीं है